अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके किसान अगर उद्वेलित होंगे और जिस तरीके से किसानों को बर्गलाने में अगर विपक्ष सफल हो गया तो यह कहीं मुश्किल का सबब न बन जाए इसलिए आज बीजेपी अध्यक्स जेपी नडडा सरकार के बचाव में उत्रे और बताया कि किस तरीके से यह जो कृषि चरितर वाले पाटी है, अपने गोष्णा पत्र में इन बातों को लाती है कि हम किसानों के लिए क्या करने वाले हैं लेकिन जब सरकार उस पर कर रही है तो यह इसका विरोध कर रहे हैं उन्होंने कहां कि किसानों की जमीन पर कहीं कोई संकट नहीं आने वाला है, खली किसान अपनी उपज का सोधा करेगा ना कि जमीन का सोधा करने जा रहा है। उन्होंने ये भी साफ कर दिया कि MSP की जो वेवस्ता है वो समापत होने वाली नहीं है। क्या कहा है जेपी नडडा ने विबख्ष के आरोपों का किस तरीके से प्रतिवात किया है जेपी नडडा ने आई आपको दिखाते हैं तीनों ही बिल बहुत दूर दृष्टी रखते हैं और बहुत दूर दृष्टी रखते हुए इन बिल्स को एक्ट के रूप में हम सब लोग पार्लिमेंट में पास कर रहे हैं यह किसानों के उतपाद का प्रोड्यूस का दाम बहुत तीवर गती से आगे बढ़ाने वाले ये तीनों ही बिल रहने वाले हैं। और उसी तरीके से निवेश हो एग्रिकल्चर सेक्टर में, क्रिशी क्षेत्र में निवेश को बढ़ाने में, ये तीनों ही बिल बहुत महत्यपूर्ण भी हैं और बहुत लाबकारी भी हैं, कारक हैं, इसको हमको समझना चाहिए. अब मैं अगर बात करो, Essential Food Commodities Act की, 1955 का Act है, 1955 का, उस समय हमारे हाँ, Food Grain's की Shortage थी, 10 मिलियन टन उस समय वीट होता था, आज 10 गुना बढ़ गया है, वीट का प्रोडक्शन, 100 मिलियन टन्स हो गया है, उस समय राइस का प्रोडक्शन जो है, अभी चार गुना बढ़ गया है, मिलियन टन था, आज 110 मिलियन टन है, उसी तरीके से दालों का लगबग धाई गुना बढ़ गया है, 10 मिलियन टन से 25 मिलियन टन हो गया है, तो ये जो बिलाया था, वो उस समय था जब Shortage थी, रेगुलेट करने की ज़रुत थी, और कोई होर्डिंग ना हो, और इसका सही दा के ये प्रॉइट करते हुए इसमें कोशिश यह रही है कि Extraordinary Circumstances में, अब Extraordinary Circumstances क्या है, फैमीन है, वार है, अकाल आता है, Natural Calitude होती है, तो इन सब को ध्यान में रखते हुए, इस ब्लको बनाया गया है, जिसमें ये एक smoothness आएगी और इसके माधिम से प्राइवेट सेक्टर भी इन्वेस्ट करेगा वह भी निवेश करेगा और उसको भी इसमें से एक उत्पाद लेने की इच्छा जाहिर होगी यह एक विशे को हमको ध्याम में लगना चाहिए उसी तरीके से यह जो farmers produce and trade and commerce का विशे है इसको भी farmers को facilitate करने का प्रयास है किसान को सुविधा देने का प्रयास है सुविधा जनत तरीके से किसान अपने उत्पाद को बेच सके इसकी विवस्था है और इसका जो मूल है कि अनाजमंडी के थुरू अभी क्या है अनाजमंडी के थुरू ही बेचा जाता है यह आपको सुविदा देता है कि अनाज मंडी से बाहर भी आप बेच सकते हैं और आप अपने दाम को तै कर सकते हैं और इसी तरीके से ये ट्रांस्पेरेंट पारदर्शी विवस्था है और किसान कॉम्पेर कर लेगा कि कहा हमको उचे दाम मिल रहा है कॉम्पेटिटिव होगा कि हमको वहां इतना दाम मिल रहा है आप इतने में देंगे तो मैं यहां बेचूंगा यह कॉम्पेटिशन का भी इसमें से विशे आएगा और इसके साथ साथ इस बिल में ये प्रावधान है कि हम information of prices देंगे और information of prices यानि हम सूचना बताएंगे कि कहा किस जगह पर किया price चल रहा है और intelligence, intelligence market की intelligence यानि आगे चल करके क्या होगा, क्या दाम होगा, क्या दाम होने की संभावना है इसके बारे में भी framework डेवलप किया जाएगा, जो disseminate करके यानि वह लोगों तक पहुंचाने की उसकी विवस्ता होगी उसी तरीके से ये जो Farmers Empowerment Protection Agreement Act है यह भी हम लोग जानते है कि contract farming ने, आपको मालूम है कि किस तरीके से contract farming होती थी और उसमें हमेशा ये खत्रा बना रहता है कि जमीन का मालिक बन जाएगा जो sponsor है, जो की वहाँ पर contract farming के लिए आया है अब contract farming आवशक इसलिए भी है कि सब लोग खेती अपने आप नहीं करते हैं, वो किसी से करवाते हैं तो इसमें model agreements बनाए गए हैं, कि model agreement के माध्यम से written agreement होगा और limited period के लिए लिमिटेड ये agreement होगा agreement जो होगा वह उत्पाद के जो उत्पाद होगा उस पर होगा और यह agreement भी regional भाशा में होगा ताकि किसान पढ़ सके, समझ सके, जान सके कोई भी modification उस जमीन पर अगर invest करने वाला करता है, तो भी उसका मलकियत, उसका अधिकार किसान का होगा और इसके साथ-साथ ये same day उसको payment हो जाएगी, जिस दिन quality अपना acceptance होती है जो उत्पाद की quality, जिस quality में वो उसके सामने जाता है, उस पर उसकी payment हो जाएगी, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए और इसके साथ-साथ, assured price, bonus, और variables, ये तीनों contract के हिस्से होंगे तो ये किसान को इस बात का डर नहीं होगा, कि बार आ गई तो मेरे खेत का क्या होगा, मेरे किसान का क्या होगा, मौसम खराब हो गया तो मेरा क्या होगा तो ये तीनों ही बिल्ज जो हैं, वहाँ किसान के पक्ष में और किसान को की सेवा करने वाला, और किसान के मार्केट में और दाम मिलने में, जितने भी रुकावटे थी, बॉटल नेक्स थे, उन सारों को दूर करने का प्रयास किया गया है और मैं इसके साथ साथ ये बताना चाहता हूँ, आज कॉंग्रेस पार्टी इन बिलों का विरोध कर रही है इसका दोहरा चेहरा है, ये हमेशा हर चीज में इनका काम राजनीती करना है कॉंग्रेस को सिवाए राजनीती के और कुछ नहीं आता, यही कॉंग्रेस थी, जिसने दोहजार तेरा-चौदा में यू-पी-ए की सरकार में, अपनी स्टेट गॉर्मेंट्स को, उस समय करनाटक में, आसम में, हिमाचल प्रदेश में, हर्याना में, मेघाले में फूड और फूड और वेजिटेबल्स को, इसने ए-पी-एम्पी-सी से डी-नोटिफाइ कराया था, एग्रिकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमिटी से बाहर इनोंने डी-नोटिफाइ कराया था, अभी भी, कॉंग्रेस का यह, अपने, मैनिफेस्टों में, दोहजार उननीस के मैनिफेस्टों में, वो बड़े स्पश शब्दों में पराग्राफ 11 में लिखते हैं, कि कॉंग्रेस विल रिपील अग्रिकल्चर प्रोडूस मार्केट कमिटी से अक्ट, यह, यह, यह देखें, कॉंग्रेस अनलीशेज होल, होलसेल रिफॉर्म, फ्रूट अन वेजिटेबल बंडीज, यह है, इसकी तारीख है, 7 जनवरी 2014, UPA की सरकार, फिर लिखती है, दी लिस्टिंग वेजिज, फ्रूट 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 चेकिंग प्राइसे, और उसके बाद अपने मैनिफेस्टों में 2019 में लिखती है, Congress will repeal the Agriculture Produce Market Committees Act and make trade agriculture produced, including exports, interstate trade, free from all restrictions. उसी तरीके से, पारगाफ ग्यारा में लिखती है, इक्यास में लिखती है, The Essential Commodity Act 1955, belongs to an age of controls. Congress promises to replace the act and enabling law can be invoked only in case of emergencies. यह जो इन्होंने लिखा है, उसको मोदी जी ने पूरे का पूरा implement किया है, और प्रहान मंत्री मोदी जी ने यह कहते हैं, आज देखिए इनका चेहरा, लोकसभा और राजसभा में यह oppose कर रहे हैं, और किसानों को लुभाने के लिए अपने मेनिफेस्टों में इसको डालते हैं, और आज दुनिया को गुमरा करते हैं, जूट बोलते हैं, यह कॉंग्रिस की पॉलिटिक्स है, यह हमको समझना चाहिए, और मैं यह बड़े स्पश्च शब्दों में कहूंगा, प्रधान मंतरी मोधिजी, किसानों के प्रती समर्पित हैं, यह तीनों ही बिल, किसानों को नई आजद हवा देने का काम कर रहे हैं, इसके बाद किसान को आजदी होगी, आप बताइए आज की सिती क्या है, कि यह डेड़ सो गाओं है, इसी आनाजमंडी में जा सकते हैं, इसके बाहर जा नीं सकते, उनको शुर्क दो, उनको लाइसेस दो, और उसके बाद state का barrier नहीं क्रोस कर सकते हैं, within district नहीं कर सकते हैं, यह किसानों के साथ इस तरह का वहवार क्यों, फिर उसी तरीके से contract farming का कोई कोई नमुना नहीं है हमारे पास contract farming का model अब आएगा written समझोता होगा समझोता उत्पाद पर होगा जमीन पर नहीं तो ये सारी बाते मैं कहूंगा all these three bills ये तीनों बिल बहुत ही क्रांतिकारी बिल हैं किसानों की जमीनी स्तर पर परिवर्तन लाने वाले हैं और किसानों की तस्वीर बदलेगी लेकिन Congress का जूटा चेहरा एक तरफ अपने manifesto में लिखना और जब प्रधान मंत्री मोदी जी सार किसानों को बरगलाने के लिए धोखा देने के लिए उनको गुम्रा कर में का काम आज इंडियन नेशनल कॉंग्रिस कर रहा है जो बहुत ही दुखद है लेकिन मोदी जी के नित्रतों में किसान आगे आएंगे और पार्लिमेंट इसको पास करेगी उसका इसको लाब मिलने इस लाब को किसानों के लिए हम समर्पित भी करते हैं और मैं यही आपको बताने आया हूँ का आपके माध्यम से देश के किसानों को जो प्रगती शील एक्ट के माध्यम से जो परिवर्तन लाने का काम प्रधान मंतरी मोदी जी ने किया है वह आपकी तस्वीर बदलेगा त इस बात को हमको समझना चाहिए अब बात कर ली जाए इस मुद्दे पर हो रही राजनीती की कॉंग्रस चाहे जितने भी आरोब लगाए लेकिन सरकार ने संसद में क्या स्पस्ट किया था जब यह विधेक पेश किये जा रहे थे उस दौरान यह आपको दिखाएंगे अपनी फज note हुए तब हमारे क्रिषी मंत्रि ने क्या कहाँ था कॉंग्रेश इस पर किस तरीके से राजिति कर रही है और खास वाफ पे पंझाब यहा जिस तरीके से आंदोर उनको उल्षक में किया जा रहा है जगाए जुभ आह जो राजमार को जाम किया जा रहा है अओ सभी र लाबकारी रहने वाले हैं ये विधेक हर दृष्टी से आयाय को समझाते हैं कैसे ये विधेक लाबकारी होंगे और कॉंग्रिस कैसे राडिती कर रही है ये भी आपको दिखाते हैं लोकसवा में सोमार को क्रशी छेतर से सम्मंदित तीन विधेकों को पेश करते वे क्रशी मंत्री निरेंद सिंग तोमर ने कहा था कि ये विधेक किसानों को उनकी उपज के लिए लाबकारी मूले दिलाना सुनिश्चित करेंगे और उन्हें निजी निवेश और प्रोध्योक की की भी सुलब हो सकेगी तोमर ने किसानों के उत्पाद व्यापार और वानिचे संबर्धन और सुविधा विधेक मूले आशवाशन और क्रिशी सेवा विधेक पर किसान शशक्ति करण और संड़क्षन समझोता विधेक को पेश किया जबकि उभवता मामले खादे और सा पार को सक्षम बनाएगा साथी किसानों को अपनी पसंद के निवेशकों के साथ जुड़ने का मौका भी परदान करेगा मंतरी ने कहा कि ये पहल सरकार के देश के किसानों के कल्याण के लिए उसकी निरंतर प्रतिबदता के तहत किये गए तमाम उपायों की श्रिंखला मे उठाया गया ताजा कदम है तुमर ने कहा कि लगबग 86 परतिशत किसानों के पास 2 हेक्टेर से कम की क्रिशी भूमी है और वे अक्सर नियूंतम समर्थन मूले यानि MSP का लाब नहीं उठा पाते हैं उन्होंने सदन को आश्वस्त किया कि नियूंतम समर्थन मूले यानि MSP बना रहेगा तरह सब कॉंग्रेस और अन्यदल विधेक का विरोध कर रहे हैं उनका तरक है कि यह MSP प्रणाली द्वारा किसानों को प्रदान किये गए सुरक्षा कवच को कमजोर कर देगा और बड़ी कमपनियों द्वारा किसानों के शोशन के स्थिति को जन देगा जबक प्रणाली की विपक्ष ने आरोप लगा है कि केंदर सकार उन राज्यों में प्रामर्ष के बिना ही विधेक लेकर आई है जिनके राज्ये में क्रिशी और मंडियों का विशे आता है इसके जवाब में सरकार ने विपक्षी सतस्यों से कहा है कि वे विरोध के लिए तो बालियों से समझवता कर सकेंगे ये समझवते उपज के बारे में हुंगे नाकी खेट की जमीन के बारे में बारे में शरकार के मार्जय के बनाई है कि इस विधेक के माद्यम से केंद्र , विभिन राज्य सरकारों द्वारा बनाई गई क्रिशी उपज बाजार समिती यानि APMC कानून को रद कर देगी केंदर सकार इस तरह का कानून बनाने के लिए सक्षम नहीं है ऐसा विपक्षा कहना है विपक्षा यह भी कहना है कि यह विधाई अतिरेक का मामला है और सम्विधान के सं मंदित विधेकों को किसान विरोधी शडेंतर करार देते वे कहा कि इससे किसानों को नहीं बलकि बड़े-बड़े उद्योग पतियों को आजादी मिलने वाली है राउल गांदी ने ट्वीट किया किसान ही है जो खरीत खुदरा में और अपने उत्पाद की विक्री ठोक के से सौगत राय ने दावा किया है कि इन विधानों के कारण खेती पूंजी पतियों के हाथों में चली जाएगी इस भी स्तेलंगाना विधानसमा ने केंदर सकार द्वारा प्रस्तावित बिजली संचोधन विधेक 2020 के विरोध में मंगलवार को एक प्रस्ताव पारित कर दि उलेखने की क्रिशी उत्पाद व्यापार और वानिज्य समवर्धन और सुविधा अध्यादेश 2020 राज्य सरकारों को मंडियों के बाहर की गई क्रिशी उपज की बिकरी और खरीद पर कर लगाने से रोकता है और किसानों को अपनी उपज को लापकारी मूल्यों पर बेच मंडियों के बाहर क्रिशी उपज बेचने में किसानों के लिए प्रतिवंध है कर दो दो किसानों के बाहर किसा आएफिकना जांता है